Hello everyone, Avyan IAS academy में आपका स्वागत है और मैं हूं विकास त्रिपाठी। और आज मैं दृश्य कला से आपको एक अन्य एक टॉपिक लेके आया हूं DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY के बारे में। कौन है DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY? ये एक मूर्तिकार हैं और अगर हम इनको भारतीय आधुनिक मूर्तिकला का एक पितामह कहें तो ये सही होगा। लेकिन मैं इनका जीवन परिचय स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इसके पहले की ऐतिहासिक घटनाओं पे जाऊं, कुछ राजनीतिक जो कारण थे उस पे जाऊं, तो बात इनके बारे में बात अच्छे से समझ में आएगी। क्या है वो राजनीतिक कारण? हम सभी जानते हैं कि 1835 में लॉर्ड मैकाले की जो शिक्षा नीति आई थी, क्या था वो शिक्षा नीति जिसमें अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा दिया गया था। ठीक, तो शिक्षा नीति से कला शिक्षा जो है वो अलग तो है नहीं, तो उसी के उद्देश्य से कला आर्ट एजुकेशन के थ्रू के में क्या हुआ कि बाहर जो भी पाश्चात्य कला शैलियाँ थी उसका शिक्षा दिया जाने लगा भारतीय छात्रों को। ठीक, <clears throat> उसका शिक्षा दिया जाने लगा भारतीय छात्रों को। क्या था वो शिक्षा? वो शिक्षा जैसे कि रोमन या फिर पाश्चात्य जगत के जो भी मूर्तियाँ थी उनका स्टडी करना, मॉडलिंग करना, ये सारा कुछ होता था। लेकिन हमारा जो आधार है मूर्ति कला का, आप प्राचीन भारतीय मूर्ति कला उठा के देखें, चाहे वो किसी भी डायनेस्टी का हो, किसी भी किंगडम का हो, क्या है उसमें हमारा पूरा जो हमारा कला है वो धर्म पे ही तो टिका हुआ है। तो कहीं ना कहीं जो वो समय था 1800 से 1900 के मध्य जो भी समय था, उसमें भारतीय जो कला थी, भारतीय जो विशेष रूप से मैं मूर्ति कला की बात करूंगा, क्योंकि चित्रकला अभी भी अपने उसी अवस्था में थी, प्रचलित थी, प्रसिद्ध थी और उतना ही उसका एक तरीके से उसका कार्य जारी था उसमें। लेकिन मूर्ति कला पूर्ण रूप से अब थोड़ा झुका हुआ था, मतलब झुका हुआ का मतलब उसका लोप होने लगा, थोड़ा वो अपनी आइडेंटिटी खोने लगा। भारतीय मूर्ति कला की मैं बात कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि पाश्चात्य कला के प्रति जो हमारे भारतीय वरिष्ठ लोग थे या फिर उनके जो उच्च लोग थे, जो बड़े लोग थे, उनका रुझान पाश्चात्य कला की शैलियों में जाने लगा। कैसे जाने लगा? क्योंकि उस समय इटली से, ब्रिटेन से तमाम ऐसे चित्रकार आते थे, अपने साथ कला शैलियों को लाते थे जिसमें ऑयल कलर होता था। ऐसे शैलियों से वो क्या करते थे, ऐसे महाराजाओं का, रॉयल फैमिलीज का, ऐसे लोगों का चित्रण करना प्रारंभ करते थे, चित्रण या करने लगते थे, जिसकी वजह से इनका इंटरेस्ट जो था वो पाश्चात्य कला शैली में ज़्यादा चला गया था। ठीक, लेकिन हमारी भारतीय कला, हमारी जो भारतीय कला शैली थी उसका तो लोप हो रहा था, लेकिन फिर भी हमारी जो कुछ आइडेंटिटी बची थी मूर्ति कला में, वो अभी भी लोक कला में प्रचलित थी। लोक कला मतलब जैसे कि जो भी हमारे पारंपरिक कार्य में या फिर कुछ ऐसे क्रियाकलापों में जो भी मूर्तियाँ बनती हैं, जैसे दिवाली पे लक्ष्मी और गणेश की बनती हैं, तो ये सब लोक कला की मूर्तियाँ अभी भी प्रचलित थी। लेकिन मैं ये फिर भी नहीं कहूँगा कि ये बहुत ही अच्छी अवस्था में थी, ये भी धीरे धीरे इनका भी लोप हो ही रहा था, ऐसा मैं कहूँगा। अब मैं ये तो थोड़ा सा एक कंडीशन था मध्य में, जब थोड़ा मूर्ति कला भारत की जो भारतीय शैली मूर्ति कला थी वो एक तरीके से थोड़ा डाउन हो गई थी। अब मैं बात करूंगा 1900 लगभग 40 या 41 के समय। मैं इस पे बात क्यों करूंगा, क्योंकि ये वो कंडीशन था जब मैं थोड़ा सा अवनी बाबू के बारे में बात करूंगा। और ये अवनी बाबू कौन है, ये अवनी बाबू, जब मैं बात करूं अवनी बाबू की तो आप अवनींद्रनाथ टैगोर समझिएगा, क्योंकि उनको अवनी बाबू ही कहा जाता था। तो अपने अंतिम चरण में जब उन्होंने चित्रकारी छोड़ दी थी तो उसके बाद वो कुछ मूर्तियां का निर्माण या सृजन करना प्रारंभ किए थे, और उनकी उसी शैली को शायद कट्टम कुट्टम कहा जाता है। और अगर मैं नवजागरण, जो भारत का नवजागरण काल था मूर्तिकला में, और उस मूर्तिकला में सबसे बड़ा योगदान मानूं तो अवनींद्रनाथ टैगोर और उसके बाद फिर DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY को ही जाता है। कैसे जाता है? लेकिन DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY का जो शैली है उनका, वो पाश्चात्य कला से अकादमिक आर्ट से प्रभावित रहा, लेकिन फिर भी उनका जो विषय था वो भारतीय था। कैसे था उसकी बात मैं करूंगा, लेकिन अब मैं आता हूं उनके जीवन परिचय पे। जीवन परिचय की बात करूं मैं इनकी, तो 1899 ईस्वी में वर्तमान में जहां पे बांग्लादेश में, पहले भारत में हुआ करता था, वर्तमान बांग्लादेश के रंगपुर के ताज हाट में इनका जन्म हुआ था। प्रारंभिक शिक्षा परिवार से समृद्ध, इनका परिवार समृद्ध था। प्रारंभिक शिक्षा इनका इनके क्षेत्र से ही हुआ है। लेकिन जब इनकी कला रुझान को उनके पिता ने देखा तो उनके पिता ने क्या किया, इनको अवनींद्रनाथ टैगोर से मिलाया। अवनींद्रनाथ टैगोर इनके, हम ये कह सकते हैं कि अवनींद्रनाथ टैगोर उनके प्रथम गुरु थे कला जगत में। और इन्होंने किस चीज़ की शिक्षा दी इनको, इनको जल रंग की, वॉश तकनीक की शिक्षा दी, और इन्होंने वहाँ पे एडमिशन लिया था कला विद्यालय में। ठीक, उसके बाद अब मैं आगे बात करूंगा कि ये बायस जो थे, बायस कौन थे? बायस का संपर्क हुआ DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY का, और ये तैल रंग के चित्रकार थे जो कि पाश्चात्य पद्धति है, और ये बायस ब्रिटेन से थे। तो इन्होंने क्या किया, इनको तैल रंग की शिक्षा दी। लेकिन मैं अभी चित्रकारी की बात कर रहा हूँ, लेकिन DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY मूर्तिकार थे। मूर्तिकार उनकी एक मूर्तिकार में वो सफल थे, मूर्तिकार के में वो जाने जाते हैं, लेकिन उसके अतिरिक्त वो चित्रकार थे, वो लेखक थे, वो बांसुरी वादक थे, तमाम उनके अंदर तमाम ऐसी प्रतिभाएं थी, लेकिन वो विशेषता मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं। ठीक, इनका जो प्रभाव था, मैं इनके प्रभाव की बात करूंगा अगर से, तो रोदा या फिर रोदिन कहते हैं, ये बरहोल्ड, बर्डोल और ये मेलॉल थे। कौन थे ये लोग? ये लोग फ्रांस के मूर्तिकार थे, प्रसिद्ध मूर्तिकार। इनका प्रभाव DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY की मूर्तियों में दिखाई देता है। लेकिन जब मैं इनकी बात करूंगा बाद में, लेकिन जब मैं DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY के जो इनकी विषय हैं, जो उनका एक स्टाइल है, जब मैं उस पर बात करूंगा तब इनको उस समय जोड़ूंगा। 1929 में इनको उपलब्धि मिली जब इनको मद्रास कला विद्यालय में इनको वहाँ का हेड ऑफ डिपार्टमेंट इनको बनाया गया और ये उनकी एक बड़ी उपलब्धि गिनी जाती है। और 1954 में इनको राष्ट्रीय ललित कला अकादमी का अध्यक्ष बनाया गया। ये पहली बार, क्योंकि राष्ट्रीय ललित कला अकादमी की स्थापना ही 1954 में हुई थी और इनको प्रथम जो है अध्यक्ष बनाया गया राष्ट्रीय ललित कला अकादमी का। और 1958 में इनको पद्म भूषण दिया गया। अब मैं बात करूंगा इनकी प्रमुख कृतियों के बारे में, लेकिन उसके पहले मैं इनकी स्टाइल को बताऊंगा। मैंने रोंदा का नाम लिया, मैंने बर्डोल का नाम लिया, मैंने मेलाल का नाम लिया। अब मैं बताता हूँ कि रोंदा कौन थे। रोंदा की जब हम बात करते हैं तो रोंदा के मूर्तिकार थे फ्रांस के, और इनकी जो विशेषता थी, इनकी विशेषता क्या थी, इनकी सबसे बड़ी इनकी मूर्ति की विशेषता थी क्या, इनकी पोस्चर, इनके जो फिगर थे, उनका जो एक भंगिमा था, वो भंगिमा ही इनके आर्ट को की बात करते थे, इनको आर्ट को बता देते थे। इसका सबसे बड़ा उदाहरण क्या है, इसका सबसे बड़ा उदाहरण क्या है, the thinker. दूसरी विशेषता क्या थी, दूसरी विशेषता थी स्कल्पचर में इनके एक तरीके से अस्पष्ट हो जाना, अस्पष्ट रहना मतलब कि पूर्ण न करना या फिर अपूर्णता, पूर्णता में भी अपूर्णता का अभाव। इन्होंने इनका जो एक सरफेस मैं बात कर सकता हूँ, जो बाहरी सरफेस होता है स्कल्पचर का, वो एकदम स्मूथ नहीं है, उसमें सरफेस जो है वो क्लीन नहीं है, उसमें थोड़ा सा टेक्सचर इन्होंने दिया है। वो ये दोनों प्रभाव DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY की मूर्तियों में मिल गई। हम आगे मूर्तियों के उदाहरण के बारे में बात करेंगे तब हम उसको डिटेल में थोड़ा बताएंगे। उसका मेलाल कौन थे? मेलाल भी फ्रांस के मूर्तिकार थे। इनकी क्या विशेषता थी? इनकी जो विशेषता थी वो जो ग्रीक जो शास्त्रीय कला थी ये उससे प्रभावित थे। उसमें इनके फिगर में शरीर में भारीपन, ठीक, भारीपन था और थोड़ा फिगर जो है मांसल था, ऐसा भी इनके फिगर में दिखाई देता है। सामाजिक जनमानस की जो संवेदनाओं को दर्शाने का सबसे बढ़िया कार्य जो है बर्डोल ने किया है। और यही तीनों प्रभाव जो है हमारे DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY की मूर्ति में आते हैं। ठीक, अब मैं बात करूंगा DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY की जो मूर्ति है उसमें क्या था। अगर से उनकी मैं मूर्ति को डिवाइड करूं तो पहली थी राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता क्या थी, दूसरा पोर्ट्रेट, तीसरा क्या था, तीसरा समकालीन जीवन। राष्ट्रीयता, क्योंकि जो उस समय का समाज था, हम सभी जानते हैं कि 1857 से लेकर फिर 1920-30 के मध्य जो समाज था वो क्रांतिकारी दौर चला था। और जब समाज की बात होती है तो कलाकार उस समाज से वंचित नहीं रहता है। तो जब सभी क्षेत्र के लोग उसमें योगदान दे रहे थे तो हमारे कलाकार भी उसी क्षेत्र में योगदान दे रहे थे। और अवनींद्रनाथ टैगोर ने उसी भारत माता का चित्रण आप जानते हैं किस कारण से बना था, और नंदलाल बोस कौन थे, उन्होंने क्या काम किया है राष्ट्रीय भावना को जागृत करने के लिए समाज में। और उसी में DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY की जो स्कल्पचर है उसमें भी राष्ट्रीयता की भावना को जागृत करने का काम किया गया। दूसरा क्या था, पोर्ट्रेट। पोर्ट्रेट की बात मैं करूंगा जिसमें अवक्ष प्रतिमा इसको बोलते हैं, जिसमें इन्होंने इनकी जो एक विशेषता है, इनकी विशेषता है कि इनकी जो प्रतिमाएं हैं वो व्यक्ति की आइडेंटिटी को बड़ी ही बखूबी से दिखाती हैं, बड़ी ही बखूबी से दिखाती हैं। समकालीन जीवन पे इनका चित्र है। अब मैं इनकी बात करूंगा, इनके जो फिगर है, इनका जो फिगर है वो दो रूप में हमें दिखाई देते हैं। कौन सा रूप है? एक है एकल, मतलब सिंगल फॉर्म में। दूसरा कौन सा है? दूसरा है समूह या फिर सामूहिक, सामूहिक फॉर्म में। एकल की फॉर्म की बात हम करते हैं तो इन्होंने गांधी जी का पोर्ट्रेट किया है और अन्य तमाम ऐसे महान बड़े लोगों का इन्होंने पोर्ट्रेट किया है या फिर उनकी आकृतियां बनाई हैं, तो उसको हम एकल फिगर कहते हैं। दूसरा सामूहिक, सामूहिक में भी अगर से हम उस फॉर्म को देखें, सामूहिक जैसे श्रम का विजय, दांडी यात्रा, पानीहारी नहीं सॉरी, शहीद स्मारक, ये सभी जो हैं ये सामूहिक मूर्तिकला के अंतर्गत आते हैं। जब हम सामूहिक मूर्ति, अब इनके फिगर की बात हम करेंगे तो इन्होंने अपने फिगर में, अपने मूर्तियों में, अगर मैं सामूहिक मूर्ति की बात करूं तो जो प्रमुख मूर्ति है, जितना आइडेंटिटी इसकी है उतना ही अन्य मूर्तियों की भी है। अगर मैं इनके 7 फिगर हैं और सातों में से अगर एक को अलग करके ही देखूं तो वो उतना ही महत्वपूर्ण बन जाता है जितना मैं सामूहिक रूप से देखूं। ठीक, ये था इनकी एक इनकी मूर्तियों की एक मैं कह सकता हूँ एक फॉर्म है। दूसरा, अब मैं बात करता हूँ इनकी मूर्तियों के शैली के बारे में। शैली क्या था, मैंने पहले ही कहा इनकी शैली थी रोंदा से प्रभावित, बर्डोल से प्रभावित और मेलॉल से प्रभावित। ये कौन थे? ये पाश्चात्य जगत के कलाकार थे। तो इनकी जो एक माना जाता है कि ये इनका जो प्रभाव है वो पाश्चात्य कला से प्रभावित है। लेकिन लेकिन जब हम इनके फिगर को देखते हैं उसमें नसों का उभार, मांसलता लिए हुए, दृढ़ता, सुंदरता, गतिशीलता, सारे कुछ हमें वहाँ पे दिखाई देते हैं। अब मैं इनकी प्रमुख मूर्तियों के बारे में बात करूंगा। प्रमुख मूर्ति कौन सी है? श्रम का विजय। श्रम का विजय, पहले तो मैं इसका जो एक संग्रह है वो मैं बता देता हूँ। इसका संग्रह कहाँ है? इसका संग्रह है मरीना बीच चेन्नई में, और इसकी एक प्रति भी है, ये ब्रॉन्ज में है। और मैं एक चीज़ और बता दूं कि इनका जो मीडियम है ये ब्रॉन्ज के लिए ही जाने जाते हैं। इन्होंने जो जितने भी मूर्तियाँ बनाई वो अधिकतर ब्रॉन्ज में ही बनाई है। श्रम का विजय ये चेन्नई में है, कहाँ पे है? मरीना बीच में, ब्रॉन्ज में बना हुआ है। जब हम इस फॉर्म को देखते हैं, इसमें क्या है? इसमें आकृतियाँ हैं, कुछ आकृतियाँ हैं, युवा आकृतियाँ हैं जो एक विशाल चट्टान को ढकेल के या फिर खींच के ऊपर ले जा रही हैं। ये वही फॉर्म है। मानव सामूहिक अंकन करना मतलब मानव समाज के एकजुटता को प्रदर्शित करना। जब हम भी जब किसी कोई बड़ा चीज़ होता है, कोई भारी चीज़ होता है, तो हम साथ में मिलकर जोर लगा के हैसा बोलते हैं, और एक जो वाइब्रेशन उत्पन्न होता है और वो एनर्जी जो होता है वो क्या करता है, वो एनर्जी एकत्र होकर के उस विशाल चट्टान को, विशाल जो भी वस्तु होती है उसमें हमारी उसको हटाने में मदद करता है। तो ये जोर लगा के हैया वाला ही एक प्रसंग है यहाँ पे। श्रम का विजय। शहीद स्मारक की बात करें हम, शहीद स्मारक यथार्थता का जो एक ये यथार्थता जो इनकी एक सबसे बड़ी विशेषता रही है, क्योंकि इनकी जो जितने भी मूर्तियां ये यथार्थ हैं। अब मैं बात करूंगा दांडी यात्रा की। दांडी यात्रा क्या है? दांडी यात्रा जब हम देखेंगे, ये दिल्ली में ही है, स्थित है। इसमें अगर हम जितने भी आकृतियां हैं, जिसमें सबसे आगे महात्मा गांधी हैं, फिर कस्तूरबा हैं, फिर अन्य आकृतियां हैं, अगर हम इनको समूह में देखें तो ये उतनी ही इम्पोर्टेंट हो जाती हैं। मैंने पहले ही कहा था कि इनकी जो आकृतियां हैं वो व्यक्ति के आइडेंटिटी को बड़े ही सहज भाव से और बड़े ही स्पष्ट रूप से दिखाती हैं। और अगर से मैं महात्मा गांधी को अलग भी कर दूं तो भी इनका व्यक्तित्व या फिर इनका जो भी इनकी एक आइडेंटिटी है वो झलकती है। इन्होंने जितना महात्मा गांधी पे काम किया है, जितना इनको प्रदर्शित किया है, उतना ही अन्य आकृतियों को भी प्रदर्शित किया है। जब हम इनके आकृति में कुछ हम देखते हैं, कुछ ऐसे सिंबॉलिक चीज़ें भी इन्होंने व्यक्त की हैं। जैसे जब हम दांडी यात्रा की मूर्ति देखेंगे, जब हम दांडी यात्रा की मूर्ति को देखेंगे तो इनका जो शरीर लटका हुआ है, शरीर पे जो एक वस्त्र गांधी जी का है, एक जो शॉल है या फिर जो एक चादर है, वो नीचे एक कांटे में फंसा हुआ है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो दांडी यात्रा है वो आसान रास्ता नहीं है बापू के लिए, वो एक कठिनाई से भरा हुआ है। तो इन्होंने कहीं कहीं पे सिंबॉलिक अर्थों का भी प्रयोग किया है उसको, उस मूर्ति को समझाने के लिए। विशेषता की मैं बात करूंगा, वही शैली की बात कि यथार्थता का पूर्ण अंग जो एक प्रभाव है। उसके बाद शरीर में जो एक दृढ़ता है, गतिशीलता है और जो स्पष्टता है, भाव है, वो सारा कुछ इनके चित्रों में प्रदर्शित होता है। शहीद स्मारक की बात करूंगा, शहीद स्मारक कहाँ है? शहीद स्मारक बिहार में है, ये भी ब्रॉन्ज में है। दांडी यात्रा की बात मैंने की। पनिहारिन जो है, राष्ट्रीय संग्रहालय जब आप नई दिल्ली जाएंगे तो वहाँ पे पनिहारिन है, इसको एक अन्य नाम और से जानते हैं जिसे रिदम बोलते हैं। ठीक, आफ्टर the bath है, अंतिम छलांग है। और मैंने कहा ना कि ये मूर्ति कला के साथ साथ चित्रकला, चित्रकार भी थे, तो इन्होंने इनके चित्र भी प्रमुख हैं, जिसमें से दुर्गा पूजा है, नेपाली लड़की है, ये सब प्रमुख चित्र इनके माने जाते हैं। तो ये तो रहा आज DEVIPRASAD ROY CHAUDHARY के बारे में, इनके जीवन परिचय के बारे में, इनकी जो भारतीय कला जगत में मूर्ति कला के प्रति इनका जो योगदान रहा है उसके बारे में, इनके मूर्ति कला के बारे में, इनके माध्यम और शैली के बारे में। हम आगे और भी वीडियो आपके लिए लेके आएंगे और तमाम ऐसे भारतीय चित्रकार और अन्य चित्रकार, भारतीय और जो भी कला के इतिहास है उसके बारे में आपको बताएंगे। और तब तक के लिए धन्यवाद। और आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.